ये एक थैला है जो कि इस थैला में रखके ऐसे कंधा पर टांग सकते हैं नमस्कार मेरा नाम संतन कुमार है और आप एस्विया स्मार्टे की योट्यूब चैनल देख रहे हैं अभी हमारे साथ Amazon से रिसीट एक पार्सल है जो कि कल रिसीब हुआ था लेकिन मैं इसका अनबॉक्सिंग आज करने वाला हूँ इसके अंदर है बोया M1 माइक अब आपको लग रहा हुआ कि ये बोया बाई M1 माइक क्यों लिया है तो गाइज मैं आपको बता दू कि सबसे बेस्ट माइक ये है और जितने भी यूट्यूब पे किरियेटर अभी है 95% लोग इस माइक का यूज करते हैं इसलिए हम भी इस माइक को परचेश किये हैं और ये माइक अच्छा रहता है तो इसका अन्वॉक्सिंग करने वाले हैं और इसका प्राइस भी बताएंगे कि अभी इसका प्राइस कितना है और इसका जो प्राइस है वो घर्टे बढ़ते रहता है 600-800 के रेंज में इसका प्राइस हमेशा रहता है तो चलिए इसका अन्वॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर क्या-क्या में मिलता है पैकिंग तो काफी अच्छा है डेमेज नहीं हुआ है कि अभी के भी होता क्या है कि एमेजन ये फ्लिपकर्ट से प्रोडक्ट आते आते जो पैकेजिंग है वो डेमेज हो जाता है तो यह तो अभी बढ़िया है भाई देखते हैं इसका देखिए यह खुल चुका है गाई अब नहीं से ज़रूरी था एमेज़न वालों को को यह किये इतना चोटा डब्ब्बा गाईज और देख सकते हैं इसका पैकिंग कितना बड़ा रूप्शारे में पैक किया है स्वालतूं था स्वाम है कि यह रखते शाइड में रहते हैं अब देखिए इन आह है पर यह हम ने 680 रुपया में पर्चेश किया है गाई, only 680, कभी इसका रेट 600 भी हो जाता है, कभी इसका रेट 800 भी हो जाता है, और हमेशा घर्टे बढ़ते रहता है, चलिए, अब इसको अन्बोक्स करते हैं, और इसका sound भी टेस्ट करके अगले वीडियो में दिखाएंगे, तो भाई सहाब ये खुल चुका है बाक्स, और इससे इसमें जो भी प्रोडक्ट है, उसको हम बाहर निकलते हैं, देखिए, ये रहा, ये अब इसमें कुछ नहीं है, देखिए, ये बोया का स्टिकर है, और ये बोया माइक का जो है, वो वरंटी कार्ड है, ये वरंटी देखिए, ये यूजर मिनुवल है, आप इस माइक को कैसे यूज करेंगे, वो इस पेज में बताया गया है, और चलिए, देख सकते हैं, ये रहा माइक, काफी संदार लूक रहता है गाईज, इसका, देखिए, उसके बाद ये और छोटा सा बोया का, ब्रेंड का कार्ड मि इस पेक में देखिए गाईज, इसमें फोम है, फोम छोर पे लगता है, इस फोम रहता है, जो कि बाहरी नुवाइज को कैंसिल करता है हद तक, और एक चूटा रहता है, चूटा जो कि कॉलर में लगाने के लिए होता है, और एक छोटा सा बैटरी भी रहता है, जो कि इसमे देखिए इसमें एक बैटरी भी लगता है इसमें खोल करके बैटरी लगाना होता है गाइस यही है माइक और यह थैला है जो कि इस थैला में रखके ऐसे कंधा पर टांग सकते हैं तो आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइएगा बाकी आप बोया माइक पर्च कर सकते हैं या फिर आप फ्लिप कार्ट या एमजान पे सर्च किजिए गा माइक आपको मिल जाएगा तो आपको सब्सक्राइब करके एक पर लिजए ।